Welcome my soul family. देखते हैं आपके पार्टनर की एनर्जी कैसे रहेगी आने वाले अड़तालीस आवर्स में। ये लव रीडिंग है और मैं देख पा रही हूँ कि आप लोग बहुत समय से सेपरेशन में हो। डिवाइन टाइम आ चुका है ये सेपरेशन ख़त्म करने के लिए, क्योंकि यहाँ पे टॉवर के साथ सेलिब्रेशन का कार्ड भी आया है। मतलब डेफिनेटली आपका कोई नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन चल रहा है, आपके पार्टनर के साथ ब्रेकअप सिचुएशन चल रहा है, तो वो बहुत जल्दी ख़त्म होने वाला है। एक बहुत बड़ा पॉजिटिव शिफ्ट आप दोनों के रिलेशनशिप में आने वाला है, लेकिन उसके पहले मेजर एंडिंग्स की भी यहाँ पे एनर्जी है। मतलब जो भी थर्ड पार्टी इशू है, खास करके कोई फेमिनाइन एनर्जी है, वहाँ से आपके पार्टनर को ट्रिगर मिलेगा। जो भी कार्मिक सिचुएशन या कार्मिक पर्सन की वजह से आप दोनों के रिश्ते में प्रॉब्लम्स आई है, ये डिस्टेंस भी हो सकता है, करियर इशू भी हो सकता है, कोई फैमिली इशू भी हो सकता है, वो इशू पूरी तरीके से सॉर्ट आउट होके यहाँ पे एक सेलिब्रेशन आते हुए दिख रहा है। जो भी लोग बहुत दिनों से या महीनों से सेपरेशन में है, उनके लिए मैं बोलूँगी कि आपका जो सेपरेशन है वो डिवाइनली गाइडेड था और अभी डिवाइन ही आपको एक साथ लाने वाला है। The high priestess के कार्ड को मैं सबसे पहले क्लैरिफाई करूँगी। हाई प्रिस्टेस के लिए फोर ऑफ सोर्ड्स का कार्ड आया है, मतलब आपके पार्टनर की हीलिंग पूरी तरीके से हो चुकी है। आप दोनों के रिश्ते में आपके पार्टनर की तरफ से कोई फेमिनाइन एनर्जी प्रॉब्लम क्रिएट कर रही थी, तो यहाँ पे आपके पार्टनर का उनका ब्रेकअप दिख रहा है। टॉवर कार्ड कभी आसानी से चेंज नहीं दिखाता है, तो आपके reunion के पहले आपके पार्टनर की लाइफ में बहुत सारे मेजर एंडिंग्स होने वाले हैं। आपके पार्टनर अभी अकेले हैं और वो सबसे डिटैच है, वो आपके साथ भी कांटेक्ट में शायद नहीं होंगे, लेकिन आप दोनों के reunion के लिए आप उनको प्रॉपर गाइडेंस भी मिल रहा है या नेक्स्ट एक्शन के लिए उनको कोई साइंस भी मिल रहे हैं। टॉवर कार्ड को यहाँ पे क्लेरिफाई करूँगी, इससे पॉजिटिव चेंज आएगा कि नेगेटिव चेंज आएगा ये क्लियर हो जाएगा। टॉवर के लिए टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड आया है, मतलब बहुत सारे लोगों का जो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन या ब्रेकअप सिचुएशन उनके पार्टनर के साथ चल रहा है, वहाँ पे बहुत बड़ा चेंज आने वाला है। शायद किसी प्रॉब्लम की वजह से आप दोनों का रिश्ता किसी जगह पे फंस गया है, स्टक हो गया है, तो वहाँ पे चेंज आके आप दोनों का reunion होने वाला है। यहाँ पे बहुत सारे लोगों के लिए थर्ड पार्टी इशू दिख रहा है, खास करके कोई फेमिनाइन एनर्जी, कोई फैमिली मेम्बर जिसकी वजह से आप दोनों के रिश्ते में प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई है, वहाँ पे आपके पार्टनर का उस थर्ड पार्टी के साथ सेपरेशन दिख रहा है। आपके पार्टनर और आप सोलमेट जर्नी में हो, तो आप दोनों भी अभी पूरी तरीके से हील हो चुके हो। ये एनर्जी आप भी खुद फील करोगे।
और उसी की वजह से आपका reunion बहुत नज़दीक है। लेकिन जिनकी हीलिंग पूरी हुई नहीं है, अभी भी वो लोग एक दूसरे को ब्लेम कर रहे हैं, अपने पार्टनर को लेके थोड़ा नेगेटिव थॉट्स उनके दिमाग में है, उनके reunion को अभी भी थोड़ा वक्त लग सकता है। थ्री ऑफ कप्स का कार्ड क्यों आया है मैं चेक करूंगी। थ्री ऑफ कप्स के लिए एम्परर का कार्ड आया है। बहुत सारे लोगों के लिए थर्ड पार्टी इशू, आपके पार्टनर की फैमिली यहाँ पे दिख रही है और कोई स्टेटस इशू दिख रहा है यहाँ पे इस रिश्ते को लेकर रहे, लेकिन आपके पार्टनर फुल पावर में है। ये दिल से ज़्यादा दिमाग से काम कर रहे हैं। लॉजिकल, प्रैक्टिकल थिंकिंग और प्लानिंग यहाँ पे मुझे दिख रहा है। बोलने से ज़्यादा करके दिखाने पे इनका फोकस है, तो इसकी वजह से शायद इन्होंने आपसे कुछ शेयर भी नहीं किया होगा, तो आपको इनका ईगो भी दिख रहा होगा। लेकिन ये बहुत ज़्यादा एफर्ट डाल रहे हैं इस रिलेशनशिप के लिए और बहुत प्रैक्टिकल एफर्ट डाल रहे हैं। देखते हैं एम्परर क्यों आया है यहाँ पे, उसको मैं क्लेरिफाई करूँगी। एम्परर के लिए आया है टेन ऑफ वॉन्ड्स। जैसे मैंने बोला था कि ये बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकली प्लानिंग करके एफर्ट डाल रहे हैं जितने भी ऑब्स्टेकल्स आप दोनों के रिश्ते में उसको ख़त्म करने के लिए। कुछ लोगों के लिए यहाँ पे करियर या फाइनेंशियल स्टेबिलिटी भी इशू दिख रहा है मुझे, या कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है, कोई प्रायोरिटी भी है आपके पार्टनर की लाइफ में, जिसकी वजह से वो अभी तक आपको कोई कमिटमेंट नहीं दे पाए हैं। लेकिन टेन ऑफ वॉन्ड्स खुद एक मेजर एंडिंग्स को दिखाता है, मतलब जो भी प्रॉब्लम्स है, फाइनेंशियल हो, फैमिली इश्यूज हो, लेकिन आपके पार्टनर ने बहुत सोच समझ के इसको एक तो सॉर्ट आउट किया हुआ है या बहुत जल्दी वो सॉर्ट आउट कर लेंगे। टेन ऑफ वॉन्ड्स और टेन ऑफ पेंटेकल्स एक साथ आए हैं, मतलब सारे बर्डन, सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, सारे इश्यूज सॉर्ट आउट करके आप दोनों का reunion होने वाला है और बहुत बड़ी खुशी आप दोनों के रिश्ते में आने वाली है। मैं फोर ऑफ सोर्ड्स के कार्ड को भी क्लैरिफाई करूंगी। मतलब एक तो आपके पार्टनर की हीलिंग पूरी तरीके से हो चुकी है और उनको क्लैरिटी भी मिल चुकी है, जिसकी वजह से आपके पार्टनर फुल पावर में आ चुके हैं। आपके पार्टनर आप दोनों के रिश्ते में जो भी प्रॉब्लम्स है वो बहुत सक्सेसफुली एंड करने वाले हैं। कुछ लोगों के पार्टनर ने तो प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट कर भी लिया है। सेलिब्रेशन का कार्ड और यहाँ पे एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड यही दिखाता है कि जो लोग नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में है उनका उनके पार्टनर के साथ कम्युनिकेशन हो सकता है। आपके पार्टनर खुद सामने से आपके साथ कांटेक्ट कर सकते हैं और ये सिर्फ कांटेक्ट नहीं करेंगे, ये आपको कोई गुड न्यूज़ भी दे सकते हैं और आपको आप दोनों के रिश्ते को लेके कोई क्लैरिटी भी दे सकते हैं। बहुत कम लोग ऐसे हैं जिनके पार्टनर अभी भी थोड़ा सा हीलिंग एनर्जी में है, उनकी हीलिंग नहीं हुई है, वो आप दोनों के ब्रेकअप को लेके ओवर थिंकिंग भी कर रहे हैं और आपके सेपरेशन का उनको बर्डन भी है।
लेकिन ये टेम्पररी एनर्जी है, आपका भी डिवाइन टाइम आने वाला है। देखते हैं आपके पार्टनर के आपके लिए क्या लव मैसेज है। हेवी मिसिंग एनर्जी है। आपके पार्टनर आपको ही उनकी खुशी मानते हैं और आपके साथ ही पूरी लाइफ बिताना चाहते हैं। टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड भी यही बताता है और यहाँ पे भी यही मैसेज आया। वो एक प्योर सोल मानते हैं और आपकी इनर ब्यूटी भी इनको बहुत अट्रैक्ट करती है। ये पहले शायद बहुत स्टबर्न थे, लेकिन अभी ये एक्शन मोड में आ चुके हैं और ये अपने एक्शन से ही आपको उनका प्यार जताना चाहते हैं, प्रूव करना चाहते हैं। यहाँ पे बहुत लोग ऐसे हैं, जब वो लोग एक दूसरे से मिले थे तब आपके पार्टनर के बहुत सारे प्रॉब्लम चल रहे थे, may be financial issues, career को लेके या कोई फैमिली इशू भी चल रहा था, लेकिन उस वक्त भी आपने उनका साथ दिया है और उसी को लेके उनको कभी-कभी ये सवाल आता है कि आपने ऐसा क्या देखा उनमें जिसकी वजह से इतने बुरे वक्त में भी आप उनके साथ खड़े रहे। इन्हीं लव मैसेज के साथ मैं आज का रीडिंग यही ख़त्म करती हूँ। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Keep dreaming and stay hopeful for tomorrow. कल मिलते हैं और एक नए रीडिंग के साथ, तब तक के लिए अलविदा।